वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगी, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बेल के आइकॉन को भी प्रेस कर ले ताकि हम कोई भी वीडियो डालें उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप सबसे पहले हमारे वीडियो देख पाओ। और लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूले। आपने Redmi mobile का नाम सुना होगा जो बेहद ही कम दामों में आपको बेहतरीन मोबाइल देते हैं। अगर आपको पता हो तो सबसे पहले Redmi mobile निर्माता कंपनी द्वारा ही सस्ते 4G phone को लॉन्च किया गया था, जिसमें सेल के दौरान बेहद ही कम दामों में आपने 4G phone खरीदे थे। इसी को ध्यान में रखते हुए अब Redmi mobile ने 5G support mobile market में भी कदम रखा है। चलिए जानते हैं इस शानदार स्मार्टफोन के बारे में। Redmi Note 13 Pro Max 5G specification. Redmi Note 13 Pro Max 5G smartphone आते ही iPhone की मार्केट में डिमांड कम हो सकती है, क्योंकि वही वाले फीचर्स Redmi के इस स्मार्टफोन में मिल सकते हैं। इसमें 6.6 इंच बड़ी HD plus AMOLED display मिल सकती है, जो कि 120 Hz refresh rate पर काम करने में सक्षम होगी। यह फ़ोन एंड्रॉइड 13 ऑपरेटिंग सिस्टम पर काम कर सकेगा। साथ में Qualcomm Snapdragon 8 plus Gen 2 5G processor दिया जा सकता है। Redmi Note 13 Pro Max 5G smartphone का कैमरा सेटअप। सूत्रों के मुताबिक पता चला है कि Redmi Note 13 Pro Max 5G smartphone में 200 मेगापिक्सल प्राइमरी कैमरा देखने को मिल सकता है। इसके साथ में 12 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड और 12 मेगापिक्सल फोकस सेंसर मिल सकता है। Redmi Note 13 Pro Max mobile में सेल्फी के लिए 50 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया जा सकता है। Redmi Note 13 Pro Max 5G smartphone की दमदार बैटरी और charging system. Redmi Note 13 Pro Max 5G smartphone में मिलेगी अब तक की सबसे बड़ी बैटरी, जो 6900 mAh की हो सकती है। एक बार चार्ज होने पर कई दिन इसे चार्ज करने की ज़रूरत नहीं होगी। इसे जल्दी चार्ज करने के लिए इसमें 130 W वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दी जा सकती है। इसमें आपको चार्जिंग सी टाइप मिल सकता है। Redmi Note 13 Pro Max 5G smartphone की कीमत। Redmi Note 13 Pro Max 5G में स्टोरेज की कोई भी कमी नहीं होने वाली है। इसमें आपको 12 GB और 16 GB की रैम और इसके अलावा 256 GB और 512 GB internal storage देखने को मिल सकती है। इसकी लॉन्चिंग को लेकर कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है। उम्मीद लगाई जा रही है कि यह 2024 तक मार्केट में आ जाएगा। सूत्रों के मुताबिक इसकी कीमत 30,000 के आसपास हो सकती है।